जैहिन इस वीडियो में हम देखेंगे कि ट्रेन के छट पर लगी ये जाली नुमा आकिरती आकिरी ये क्या करती है और चोरी से बचने के लिए रेलेवे ने अपने पंखों को 110 बोल्ट क्यों का दिया और ट्रेन का जो AC होता है ये कितने टन का होता है इसकी छमता कितनी होती है और ये इसके नीचे इस तरह से cylindrical drum क्यों लगाए रहा है कोच के बाहर यहां लिखा रहता है side feeling इसका मतलब क्या होता है और यहां lift here क्यों लिखा जाता है रेलेवे अपने ट्रेनों में से इस तरह के screw coupling को हटा कर CBC coupling को क्यों करना चारा है और ट्रेन के अंदर लगे इस lights का मतलब क्या होता है जो बीच में लगे रहते हैं साथ ही रेलेवे अपने toilet को जो CDTS toilet थे इसको हटा कर ये अभी convert करने जा रहा है बायो toilet में रेलेवे अपने आधुनी ट्रेनों से इस side buffer को क्यों हटा दिया और ये क्या करते थे side buffer अब नए ट्रेनों में ये side buffer को क्यों नहीं लगाये जा रहा है आप देखे होंगे किसी ट्रेन के side में यहाँ पीले रंग की पटी बनाई गई है जबकि आप इस ट्रेन में देखेंगे तो यहाँ कोई भी पटी नहीं बनाई गई है किसी ट्रेन के आप बोगी पे देखेंगे तो ऐसे lining यह क्यों खीची गई रहती है इसका मतलब क्या होता है ट्रेन में सफर के दोरान आप ट्रेन के छट पर इस तरह एक जाली नुमा आकरती देखे होंगे इसे roof ventilator कहते हैं आपको पता है कि गरम हवा हमेशा उपर की ओर जाती है जब ट्रेन में भीड जादे हो जाती है तो उसमें गरम हवा बनने लगती है और यह गरम हवा ट्रेन के ऊपर जाती है जिस वज़ा से इसको निकालना जरूरी है नहीं तो ट्रेन डिस बैलेंस होकर दुरगटना गरस्थ हो सकता है तो इस हवा को बाहर निकलने के लिए जाली दे दिये जाता है और इसको ऊपर की ओर ट्रेन के ऊपर देखेंगे तो इस तरह से निकलने का रास्ता दे दिये जा और उसको केवल इस तरह से ढग दिये जाता है कि बारीस के दुरान डारेक्ट पानी अंदर ना है तो इसे हम लोग रूफ वेंटिलेटर सिस्टम कहते हैं आप एक और चीज देखे होंगे कि ट्रेन के पंखे या बल्ब आपके घर में बिजली से नहीं चल सकते हैं इसका सबस चलाते हैं तो DC अमूमन 12 वोल्ट का रहता है मीडियम लेबल की कोई भी मशीन 24 वोल्ट की बड़ी चीजे रहती है और 25 वोल्ट के छोटे-छोटे खिलोने वगरा रहते हैं यानि रेलेवे समझ गई कि AC अगर घर में चाहिए तो 220 वोल्ट DC चाहिए तो 24 या 12 चाहिए तो और क्या करिए कर ले जाके ये तो ये आपके लिए एकदम बेकार हो गया इस से रेलेवे की समानों की चोरी रुख गई ये 110 वोल्ट DC कहां से आता है तो ट्रेन के नीचे लगे इस बैटरी बॉक्स से आता है आप ट्रेन के नीचे देखे होंगे इस तरह से एक बैटरी करेंट P is equal to V into I यानि अगर आप वोल्टेज को कम करिएगा तो धारा यानि करेंट बढ़ जाएगा अब ट्रेन में 110 वोल्ट राता है और घर में 220 वोल्ट यानि ट्रेन का वोल्टेज कम है तो वोल्टेज कम होने से उसमें धारा बढ़ जाती है इस वज़े से तार के जलन अप्लाई रहे तो बहुत जादे धारा जाने से उसमें आग लग सकता है कोच के अंदर की बैटरी को ये स्ट्रेंथ को चेक करने के लिए इस तरह से एक इंडिकेटर लगा दिये जाता है आप ट्रेन में देखे होंगे ऐसे इंडिकेटर लगे रहते हैं ग्रीन का मतलब ए 110 बोल्ट पर दिये जाते हैं आपको पता है कि जब भी बोल्टेज कम रहता है तो धारा जादे हो जाती है और वहां सौट सर्कीट का डर होता है आप ट्रेन पर पैदान के पास दिखेगा एक और लिखा रहता है साइड फिलिंग और लिखा रहता है लिफ्ट हियर वो कहीं बोगी को साइड में कर दिये जाता है तो उठाने के लिए आखिर कहां पर आप क्रेन फसाईएगा वहीं न फसाना पता चला कहीं और फसा देंगे तो अंदर का कोई इस्टूमेंट तूट जाएगा तो फसाने वाले जगह को इंडिकेट करने के लिए लिखा रहता है मेंटिनेंस के लिए या फिर इसके ऊपर कोई मेंटिनेंस का काम करना रहता है तो उसको हम उपर इस तरह से रोक लेते हैं तो यह साइड लिफ्ट का काम होता है कोच अलग हो गई और बोगी अलग हो गई हाला कि साइड बफर में भी हम चेन लगा कर हम किसी कोच को उठा सक सकते हैं और उसके अंदर की बोगी को बाहर निकाल सकते हैं यहां साइड बफर को उठा कर कोच को उठा लिया गया है और नीचे से बोगी को इसके बाहर निकाल दिया गया है अब side feeling का मतलब समझते हैं side feeling का मतलब होता है side मतलब इस side से feeling मतलब भरिये ये पानी भरने के लिए जगा दिया होता है side feeling ताकि टंकी में पानी को आप भर सके पानी भरने की बिवस्था railway के हर station पे नहीं रहते हैं बड़े बड़े station पर इसकी बिवस्था रहती है इसके लिए आप देखेंगे 4 इंच मोटा एक pipe रहता है जिसमें से ये flexible pipe निकले रहते हैं इन pipe की मदद से हम यहां से railway का कोई staff side feeling जहां रहता है वहाँ उस पानी को भरने लगता है ये पानी कहा जाता है तो ये उस coach के tanki में जाता है एक coach में 4 tanki रहती है दो इस side के bathroom में हर bathroom की tanki अलग रहती है तो इस side में दो इस side में रहती है यानि total 4 tanki रहती है और एक tanki की capacity होती है 500 liter रहती है और इसको भरने में 20 minute का समय लगता है तो ये आप देखिए total capacity कितनी हो जाएगी 500 liter की एक रहती है ऐसे चार tanki रहती है क्योंकि 4 bathroom रहता है एक डिबे में तो total 2000 liter इसमें भरा जाता है लगबग 20 minute में इसे भर दिये जाता है ये railway staff की काम होता है कि जैसे train आके लगेगी अब क्या करें कि दिब्बों को देखिएगा तो ये side में ये थोड़ा सा पचके होते है यहाँ पे देखिए ये side से थोड़ा सा पचका हुआ है क्यों पचका है कि वहाँ टंकी नहीं है वहाँ पर क्या लगा हुआ है AC जबकि आप normal trainer को देखेंगे जिसमें AC नहीं है वो एक बराबर रहते हैं सब अब यहाँ AC लगे होने के वैसे हमको टंकी कहीं और सेट करना पड़ेगा इसलिए टंकी नीचे सेट कर दिये जाता है जिसे डो drum cylindrical type के दिखाई देते हैं जिसे water tank है इसी में से पानी का यूज किया जाता है कोच में एक डिब्बे में दो AC है अता साथ दुनी 14 टन इनकी क्या हो गई छमता हो गई यह चलते हैं 415 भोल्ट के 3 फेज AC सप्लाई से इन्हें generator द्वारा दे दिया जाता है 3 फेज AC सप्लाई देखे ट्रेन के जो पानी भरा जाता है जनरली किसी डिब्बे में ऊपर की ओ टंकी रहता है जबकि AC वाले में नीचे रहता है इस पानी को अमूमन कोई पीता नहीं है जादे तर लोग हाथ वगएरा धोने या बातरूम के काम में इसे लेते हैं अब बातरूम से रेलेवे को बहुत बढ़ा दिक्कत था लोग बातरूम करते थे ट्वालेट बातरूम तो उनका जो वेस्टेस था वो पट्री पे गिरता था जिससे पट्रीयों को जंग लग जाता था तो जो पहले के जमाने के train थे न बात्रूम उसमें open discharge system था यानि अगर कोई toilet बात्रूम गया तो उसका total भी वेस्टेज है पट्री पर गिरेगा इससे दो समास्या एक पट्री पर जंग लगता था दूसरे जब railway station पर train खड़ी रहती थी और उसमें कोई बात्रूम गया है तो railway track पर बहुत जादे गंदगी होने लगती थी बड़े station पर इससे सफाई कर दिया जाता था लेकिन छोटे station पर साफ करने की कोई बेवस्था नहीं थी इससे बचने के लिए railway ने open discharge system को बंद किया आप देखे हो मैं पहले के train में एक pipe ऐसे लटका राता था नीचे side में open discharge इ तक आएंगे तो CDTC यह क्या करता है यह toilet को control करके रखता है जब तक कि train की train platform को न छोड़ दे अब इससुरा को किसे पता चलेगे कि train में platform को छोड़ दी तो इस पे एक system लगा रहता है कि जब तक train की speed 30 नहीं हो जाती है 30 km per hour तब तक इसके अंदर से discharge का ढखकन खुलेगा ही नहीं की बाहर नीचे गिरे लेकिन इस विदी द्वारा आप गंदगी को रोक सकते हैं लेकिन गंदगी थोड़े दूर पर तो हो ही रही है और track को भी जादे खत्रा हो रहा है क्योंकि उस पे जंग लग रहा है इसके लिए 2011 में DRDO ने एक bacteria के मदद से toilet को बनाया जिसे हम कह देखे होंगे आजकल हरे ट्रेन में मिलेगा एक चौको डबा लगा रहा था इस साइड में इसके अंदर कई थो पार्ट बने रहते हैं उसमें bacteria जीवानों को डाल कर DRDO भेजी रहती है यह क्या करते हैं हमारे toilet bathroom को उसको decompose कर देते हैं उसको छोटे-छोटे टुकडों में तोड़ देते हैं डिकंपोज कर देते हैं और गैस बनाकर वो निकल जाते हैं इसमें किसी तरह का maintenance भी नहीं है ट्रैक पर गंदगी भी नहीं होगी और ट्रैक भी जंग लगने से बच जाएगा अथा अभी के समय में जितने भी toilet है वो DRDO दोरा बनाए गाए बायो इसमें कचड़ा नहीं डाले लेकिन हिंदुस्तान के लोग को एतना समझे सब्सक्राइब किसी किसी का नाम लीग देता है इसलिए इसमें कचड़ा न जाए उसके लिए इसके फ्लस पर एक ठोट जाली लगा देती देखिए आप किसी भी toilet के seat को देखके नहीं बता सकते है कि वो बायो ट्वालेट है या फिर ओपें डिश्चारज है या फिर वो सीडी टीस है ये तो एक seat है बैठने के लिए इसे western culture का कहते है ये इंडियन कल्चर कहते है अगर आपको पता करना है कि ट्वालेट कौन सा है फिर तो आपको कोच से बाहर आना पड़ेगा और नीचे का देखना पड़ेगा कि कौन से परकर का ट्वालेट है हला कि आजकर जितने भी देखने को मिलेगे वो सब किसब बायो ट्वालेट ही लगाय जा रहा है नीले रंग वाली ICF कोच में बिजली बनाने के लिए उसके अंदर अल्टरनेटर लगाय जाता था जिससे उसकी स्प अपत AC में होती है और AC भी जो होता है वो 415 भोल्ट ही लेता है तो आप कहेंगे कि यह 750 भोल्ट क्यों बनाया है तो देखिए जब करेंट को आप दूर सप्लाई देते हैं तो कुछ भोल्टेज लॉस होता है इसलिए यह 700 भोल्टेज बनाता है कि ताकि AC को उस तक इंट्री कर नहीं होता है तो उसे ऑन बोर्ट केटरिंग यानि बड़े इस्टेशनों से खाना डारेक्ट रेडिमेट मना कर उसमें सर्व किया जाता है ट्रेंड के किसी-किसी डब्बे पर आप ट्वालेट के पास इस तरह से लाइनिंग देखते होंगे यह जनरल बोगी क यह एक और पहचान होती है कि इसमें तीन दरवाजे लगाए जाते हैं तीन दरवाजे इसलिए लगाए जाते हैं क्योंकि इसमें भायानक कोच के पूरा भीड होता है दम भायानक दम देखिये नहीं अता यह भीड जल्दी से निकल जाया और जल्दी से इंट्री कर जाया इसलिए इसमें तीन दरवाजे दिये जाते हैं, स्लीपर में केवल दो दरवाजे दिये जाते हैं, एक साइड में, एक चीज़ आप गवर किये होंगे, कि जनरल पॉगी या तो सुरू में लगाता है, या तो लाश्ट में लगाता है, दूसरा, स्लीपर का अगर आप लॉन देखिएगा, तो एक से दूसरा जुड़ा रहता है, आप यहाँ देखिए एक लंबी गैलेरी दिखेगी, आप गैलेरी देखिए, इसको कहले दियान से देख रहे हैं आप लोग, इदर मत देखिए, यह लंबी गैलेरी देखिए, तो यह पूरा बॉगी एक से दूसरे से जुड़ा रहता है, पूरा डिबबा एक से दूसरे में, आप देखिए इसको जोडने के लिए, यहाँ कनेक्ट करने के लिए एक दरवाजे दिये रहते हैं, आप यह काले रंग का पाइक देखिए होंगे, इस तरह से, किसी किसी ट्रेन में रहता है, तो यह इस बॉगी से आप उस बॉगी में जा सकते हैं, यहाँ नीचे एक पैरदान बना दिये जाता है, ताकि आप वहाँ से जा सकते हैं, आप देखेंगे, स्लीपर का पूरा डिबबा आपस में कनेक्ट रहता है, और आप इस बीच के कनेक्टर के द्वारा इस डिबबे से, इस डिबबे में आप आराम से आ सकते हैं, जबकि जनरल डिबबा आपस में नहीं कनेक्ट रहता है, इसलिए जनरल डिब्बे को सुरू में दे देते हैं और लास्ट में दे देते हैं और बीच में इसे नहीं देते हैं क्योंकि बीच में देने के बाद connection कट जाएगा रेलेवे के कुछ डिब्बों पे देखे होंगे यहाँ पर पहले जमाने के जो नीले रंग के डिब्बे थे उसको जोडने के लिए इस कुरू कॉपलर का परियोग करते थे यानि इस डिब्बे को और इस डिब्बे को जोड़कर एक हुक से इसी स्कुरू को कस दिया जाता था इसमें समस्या क्या होती थी, कसने का तो कस दियें, जब ट्रेन चलती थी तो उसमें तनाव रहता था, लेकिन जब ट्रेन रुखती थी, तो रुखने के बाद से ये screw नीचे हो जाता था, और ये डिबा उस डिबे पर चढ़ने का डर होता था, टकरा मज जाए, तो इस टकरा उस पे ना चड़ जाए तो ये इस पे चड़ेगा तो ये side buffer जो है आपस में टकराएंगे इसमें spring लगा रहा था ये कुछ अंदर भूज जाएगा और फिर ये उसको ढखेल देगा इस तरह से ये एक दुरगटना को रोक सकती थी लेकिन इसमें जटके जादे लगते हैं दूसरा एक और दिमेरिट है कि इसमें आपको लोहे की बरबादी है दो दो टो side buffer जोड रहे हैं इतना है भी फिर इस डिब्बे को जोडने के लिए screw coupling का पर योग कर रहे हैं तो इतना क्यों किया जाए तो railway ने दिमाग लगाया उसने ये बीना पीला पट्टी वाले के जग वो होता है center buffer coupling यानि इसके बीच में ही जो buffer यानि spring लगाना होता है उसी के मुह उपर एक क्या कर देते हैं coupling भी जोड देते हैं यानि वही डिब्बे को जोड़े रहता है और वही spring का भी काम करता है आप देखिए इसी को हम लोग कहते है center buffer देखिए ये शुरुवात का हिस buffer का है तो इसे हम कहते हैं CBC यानि center buffer coupler इसमें क्या होता है ये जादे अच्छा माना जाता है इससे accident होने के बाद train को इधर उदर छटकने का मतलब डिब्बा को विखरने का डर नहीं रहता है एक ही जगा रहता है और ये जादे जटके को एक्जॉर कर लेता है तो जिस डि CBC तो जितने भी LHB coach आये थे नए जमाने के उसमें ये already inbuilt था लेकिन जो पुराने जमाने के ICF coach थे उसमें आज भी side buffer का यूज होता है तो railway इन side buffer को हटा रही है तो जैसे इसमें देखे इसका side buffer को काट दिया गया है तो इसको देखा गया railway द्वारा कि इस डिब्बे की अभी IU है इसका age है बस इसमें problem है इस side buffer और screw coupling से तो इसके screw coupling को हटा दिया गया और side buffer को हटा दिया गया और इसमें CBC यानी center coupling को जोड दिया गया इसकी पाचान आराम से कर ली जाए इसलिए इसके side में आप दिखेगा पीले रंका print कर दिया गया है ताकि इसकी पाचान हो स screw coupling का परियोग कर रहा है और LHB की तो बाते नहीं के रिए इसमें तो CBC देता ही है आप train के डब्बे पर कुछ number लिखे देखे होने हैं इसे हम coach number कहते हैं यह 5 digit यानी 5 अच्छर का होता है शुरुवात के जो 2 digit होते हैं यह इस साल को दरसाते हैं कि किस साल में यह coach बना हु हुआ है लाश्ट में पढ़िए 0-52 यह AC coach को दरसाता है दिखे AC coach एक number का डिब्बा माना जाता है तो एक से लेकर 200 तक का number यह AC coach को दरसाते हैं एक से लेकर 200 तक का तो आप बताए यह 52 किसमें आएगा एक से लेकर 200 के बीच में यानी यह AC डिब्बा है और शुरुवात का 2 अच्छा 0-4 यह बता रहा है कि 24 का बना हुआ है अब AC के बाद second number आता है कि इसका sleeper का तो एक से 200 AC हो गया तो 200 से लेकर 400 तक sleeper होगा sleeper बहुगी 200 से 400 होगा आप देखे इसमें लिखा है अन्थानवे 335 तो अन्थानवे क्या है कि यह डिब्बा भया उनी सो अन्थानवे क बना है 335 तो यह 200 से 400 के बीच में आएगा यह कौन सा है तो sleeper को यह दरसा रहा है sleeper के बाद आता है आपका general तो जनरल कहां से होगा तो वही एक से 200 AC हो गया 200 से 400 sleeper हो गया तो 400 से लेकर 600 के बीच में आपका general डिब्बा आ जाएगा आप यहां पड़ यह लिखा है हम यहां पहचान आपको बता दिये हैं कि आपके दरवाजे इसमें कितने दिखाई देंगे तीन दरवाजे इसमें दिखाई देंगे साथ में साइड में यहां इसे लाइनिंग भी दिखाई देगी अब 600 से 700 चेयर कार को दरसाता है देखिए train में जब भीड जादे हो जाए और सब भी रिजर्वेशन होता है तो वो चेयर कार के डिबबा को दरसाय जाता है कहां से 600 से लेके 700 तक के चेयर कार को दरसाय जाता है जैसे यहां लिखा है 02-615 अब बताए 2002 की बनी है 615 तो इसी के बीच में आएगा यह जन सताबदी train है और यह चेयर कार को दरसा रहा है अब 700 स 800 तक का नंबर जो होता है वो sitting calm luggage को दरसाता है जब कभी railway को ऐसे डिबबे भेजने रहते हैं कि जिसमें जादे समान नहीं ले जाना है तो क्या करते है उस डिबबे में आधा बैटने का जगा बना देता है sitting के लिए और आधा luggage को बना देता है और इसी को हम लोग कहते है sitting calm luggage इसका नंबर 700 से 800 के बीच में होता है आप यहां पढ़िएगा लिकाए 08701 तो आप बते हैं 701 तो 700 और 800 के बीच में ही आएगा अता यह sitting calm luggage है आधा जो लगेज होगा और आधा में आदमी बैठेंगे तो इसको generally railway क्या करती है कि इसको विकलांग सेनी में डाल देती है क क्योंकि handicap की संख्या कम होती है तो उनको इसी में डाल देती है आप इसमें सेफ रहिए तो यह आप इसको पहचान सकते हैं यह 2008 का है अब जिसमें DP के ऊपर 800 से जादे का नंबर लिखा रहता है तो या तो वो चिठी ले जाने वाली बोगी होगी या तो पेंट्री कार वाल है तो 800 से जादे में या तो पेंट्री कार होगा या तो फिर मेल वाला होगा जो चिठी ले जाता है या तो जनेरेटर कार होगा आप यहां एक चीज़ दखेंगे यहां C लिखा हुआ है C किस चीज़ को दर सारा है कि यह CBC कॉपलिंग है और इसमें साइड बफर नहीं लेकल यानि आखरी डिबबा अब निकल गया है टेंशन फ्री ट्रेन कहीं से टूटी नहीं है बीच से आप टेंशन फ्री रहिएगा इसके अलावे आप देखेंगे यहां एक लाइट लगा रहता है जो कंटिन्यू नहीं जलता है बलकि बिलिंग करते रहता है साइड में अगर बीच में कहीं ट्रेन कोई fault आ जाता है तो पीछे से अगर कोई same track पर ट्रेन आ रहे है तो उसे हो लाइट दीख सके अब यह light को energy जी कहा से मिलती है तो बैटरी से मिलती है आप ट्रेंच में सफर करते समय इस तरह से सी फा या डबलू या डबलु एल-साइं। देखे होगे यह संटिंक साइं। सिग्डल साइन। इस सब का मतलब क्या होता है? और